Hi friends, कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत welcome है s.a.classess में। दोस्तों, आज हम workmen compensation act, जिसे हम employees compensation act भी बोलते हैं, उसके पार्ट टू में है। पार्ट वन में हमने इस एक्ट से रिलेटेड बहुत सारी बेसिक इंट्रोडक्शन पार्ट, फिर एम्प्लॉयर, एम्प्लॉय, वेजेस, इन सब का इंट्रोडक्शन पार्ट जो है वो अच्छे तरीके से क्लियर किया है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं इसके इम्पॉर्टेंट टॉपिक और हम और इसके इन डेप्थ जाके देखते हैं कि इस चैप्टर में और क्या-क्या चीज़ें हैं। ओके, मैंने यहाँ पर आपके लिए पूरा समराइज नोट्स बनाया है। अगर आप यहाँ से रिवीजन करते हो तो मुझे लगता है कि आप एक्ट से रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ पे अच्छे से कवर कर लोगे। ओके, अगर आपको ये समराइज नोट्स चाहिए, इससे रिलेटेड MCQ चाहिए, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं या फिर whatsapp पर मैसेज कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। सो, इस पार्ट में हम बात करेंगे डिसेबलमेंट की। डिसेबलमेंट क्या होता है? जैसा कि मैंने आपको बताया था, workmen compensation act, जहाँ पर workmen के क्षतिपूर्ति, अगर workmen को लग जाए चोट तो उसके लिए उसका जो हर्जाना पे करना होता है वो दिया जाता है। सो, किस टाइप की चोटें लगती है अब हम उसके बारे में बात करेंगे, उसे ही हम कहते हैं डिसेबलमेंट। ओके, सो इस एक्ट में डिसेबलमेंट इज़ नॉट डिफाइंड। यहाँ पर डिसेबलमेंट बताया ही नहीं गया है कि रियल में डिसेबलमेंट होता क्या है। It means loss in earning capacity. Normally यहाँ पर बताया गया है कि जब किसी भी workmen की अर्निंग कैपेसिटी लॉस हो जाए, मतलब अब वो कमाई नहीं कर सकता, वो जिस साधन से कमाई कर रहा था अब इसके वजह से वह कमाई ही नहीं कर सकेगा, उसकी जो अर्निंग कैपेसिटी थी वो लॉस हो गई है, तो उसे ही इस एक्ट के अकॉर्डिंग डिसेबलमेंट बोला जाएगा। ओके, अब डिसेबलमेंट जो है वो दो तरीके में बांटा गया है इस एक्ट में। पहला है पार्शियल डिसेबलमेंट और दूसरा है टोटल डिसेबलमेंट। इन दोनों को हम अच्छे से इस एक्ट में कवर करेंगे। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं पार्शियल डिसेबलमेंट की। जैसा कि हमें नाम से ही समझ में आ रहा है, पार्शियल डिसेबलमेंट मतलब यहाँ पर जो एम्प्लॉय होगा workmen, उसे पूरी तरीके से चोट नहीं लगी होगी, मतलब उसकी जो अर्निंग कैपेसिटी है कमाने की वो पूरी तरीके से लॉस नहीं हुई होगी, हाफ यानी कि पार्शियल लॉस हुई होगी। सो पार्शियल डिसेबलमेंट जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, यहाँ पर एम्प्लॉय या जो workmen है उसका जो कमाने की शक्ति थी पहले जितनी अब नहीं रहेगी, लेकिन पूरी तरीके से भी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर पार्शियल डिसेबलमेंट है। उसे चोट तो लगी होगी लेकिन टोटल से कम लगी होगी, जितनी चोट टोटल में लगेगी यहाँ पर उतनी नहीं लगेगी। ओके, सो हम देखते हैं एक्ट के हिसाब से क्या बोला गया है। पार्शियल डिसेबलमेंट जिसे हम पढ़ते हैं two sub section one clause G में।
So partial disablement को दो भाग में बांटा गया है, एक टेम्पररी पार्शियल डिसेबलमेंट और दूसरा permanent partial disablement. Okay, temporary partial disablement में क्या बात किया गया है? सो, यहाँ पर बोला गया है reduction in earning capacity of employee. Employee की जो अर्निंग कैपेसिटी है उसमें रिडक्शन आ जाएगा, मतलब अब वो पहले जितना काम नहीं कर पाएगा। In the present employment injury के वजह से, मतलब जो एम्प्लॉय होगा वो अभी जिस एम्प्लॉयमेंट में काम कर रहा होगा वहाँ पर इंजुरी के वजह से वो अब उस काम को नहीं कर पाएगा, ठीक है। अदर एम्प्लॉयमेंट नॉट अफेक्टेड, लेकिन इसके वजह से ऐसा नहीं है कि वो कोई, कोई भी काम नहीं कर पाएगा, वो सिर्फ ये काम नहीं कर सकता, बाकी सारे काम वो अभी भी कर सकता है। तो इसे हम कहेंगे टेम्पररी पार्शियल डिसेबलमेंट। जैसा कि मैं आपको अगर एक एग्जांपल दूं, अगर एक टेलर है, ठीक है, वो सिलाई का काम करता है, सो सिलाई सिलते सिलते उसके हाथ में चोट आ गई, ठीक है, तो हाथ में अगर चोट आई है तो वो सिलाई का काम अभी नहीं कर पाएगा, लेकिन वो ऐसा नहीं है कि वो दूसरे जगह कोई काम नहीं कर पाएगा। ओके, सो इसका मतलब है कि वो इस जिस प्रेजेंट एम्प्लॉयमेंट, उसका जो प्रेजेंट जॉब है वो सिर्फ वो नहीं कर पाएगा, लेकिन दूसरे कोई भी एम्प्लॉयमेंट वो कर सकता है। सो इसे हम कहेंगे टेम्पररी पार्शियल डिसेबलमेंट। उसके बाद हम बात करते हैं परमानेंट पार्शियल डिसेबलमेंट की। परमानेंट पार्शियल डिसेबलमेंट का मतलब है किसी भी एम्प्लॉयमेंट में उस टाइप का काम अब नहीं कर पाएगा। ओके, जैसे मैंने आपको टेलर का एग्जाम्पल दिया था, तो टेलर का जो हाथ है वो पूरी तरीके से अगर कट गया है, अब उसका हाथ है ही नहीं, तो वो अदर एम्प्लॉयमेंट भी नहीं कर पाएगा, उस तो वो दूसरी जगह जाकर भी वो काम अब नहीं कर पाएगा। Okay, so permanent partial disablement, reduction in earning capacity, all employment, मतलब अब उस टाइप के जितने भी काम हैं वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। List of permanent partial injury, और यहाँ पर मैं आपके लिए लिस्ट लेकर आई हूँ, आप लिस्ट को अच्छी तरीके से एक बार पढ़ें कि इस लिस्ट में किस किस काम को परमानेंट पार्शियल इंजरी बोला गया है, जो है पार्ट टू शेड्यूल वन में बताया गया है। ओके, मैं आपके लिए इसलिए लेकर आई हूँ क्योंकि एग्जाम में इससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि किन किन चीज़ों को हम परमानेंट पार्शियल इंजरी के अंदर में रखते हैं। तो एक बार लिस्ट को हम लोग रीडिंग कर लेते हैं कि क्या-क्या है इस लिस्ट में। ओके, उसके बाद आप सेव करके रख लेना, अगर आपको मेरे से नोट्स चाहिए तो आप वो ले लेना और इसको एक दो बार रिवीजन कर लेना, जिससे आपकी प्रैक्टिस और स्ट्रांग हो जाएगी, क्योंकि एग्जाम में इससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है। ओके, जब मैं आपको MCQ करवाऊंगी तो उसमें भी आप देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। ओके, सो ये लिस्ट जैसा कि हम लोग देखते हैं शेड्यूल वन पार्ट टू में, यहाँ पर लिस्ट ऑफ इंजरीज है जो परमानेंट पार्शियल डिसेबलमेंट को दिखाता है।
Amputation cases, amputation का मतलब होता है, जिसे हम हिंदी में कहेंगे अंग विच्छेदन, यानी कि अंग अलग हो जाना, ठीक है, हाथ वगैरह जैसे अलग हो जाना शरीर से। So amputation through shoulder, shoulder joint से अलग हो गया हाथ। फिर एम्प्यूटेशन बिलो शोल्डर, शोल्डर के नीचे से हाथ अलग हो जाना। Amputation tip to acromion, acromion का मतलब होता है जॉइंट, जॉइंट से अलग हो जाना। फिर फोर नंबर पे है लॉस ऑफ अ हैंड और थंब, अंगूठा या फिर चारों उंगलियां ये अलग हो जाना। लॉस ऑफ थंब, उंगली जो अंगूठा होता है वो अलग हो जाना। Loss of thumb and its metacarpal bone, अब थंब से रिलेटेड जो उसके बोन होते हैं वो अलग हो जाना। Loss of four fingers of one hand, एक हाथ के चारों फिंगर्स अलग हो जाना, ठीक है। इस टाइप से बहुत सारे लिस्ट है, आप लाइन बाय लाइन सब लिस्ट को एक बार देखें और एक एक बार करके रीड कर लें, जिससे आपके दिमाग में रहे कि हर लिस्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं। फिर यहाँ पर अदर इंजरीज की बात की गई है, जैसे loss of one eye, okay, फिर loss of vision of one eye, फिर loss of partial vision of one eye, इस टाइप के अदर केसेस भी हैं। अब हम देखते हैं टोटल डिसेबलमेंट, जो कि है section two sub section one clause I में। ओके, सो अब टोटल डिसेबलमेंट में क्या होगा, नाम से ही समझ में आ रहा है कि एम्प्लॉई जो था वो अब पूरी तरीके से कोई भी काम नहीं कर पाएगा। Incapacity to employ for all work, मतलब जो workmen था वो पूरी तरीके से अब बेकार हो गया, वो अब कोई भी काम नहीं कर सकता, वो अब किसी भी काम के लिए कैपेबल नहीं रहा। Physical defect loss power to earn, मतलब उसको ऐसा फिजिकल डिफेक्ट हो गया, शरीर से डिफेक्ट हो जाना, जिसकी वजह से उसने जो उसका कमाने की शक्ति थी, अर्निंग करने की शक्ति, वो पूरी तरीके से उसने खो दिया, तो इसे हम कहेंगे टोटल डिसेबलमेंट। टोटल डिसेबलमेंट हम पढ़ते हैं पार्ट वन स्केड्यूल वन में। जैसे एक एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, loss of both hands for carpenter. एक कारपेंटर है जो लकड़ी का काम करता है, ठीक है, अगर उसका दोनों हाथ लॉस हो जाए, उसके दोनों हाथ ही चले जाएं, तो फिर वो कारपेंटर का काम कैसे कर पाएगा, उसका तो जो कैपेसिटी था वो पूरी तरीके से खो गई। ओके, सो टोटल डिसेबलमेंट हम लोग पढ़ते हैं पार्ट वन स्केड्यूल वन में। चलिए हम लोग ये लिस्ट देख लेते हैं, क्यों? क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट इससे क्वेश्चन आते हैं। ओके, यहाँ पर हम बात करते हैं स्केड्यूल वन पार्ट वन के लिस्ट में, जिसे हम परमानेंट टोटल डिसेबलमेंट बोलते हैं। ओके, यहाँ पर हम देखेंगे loss of both hands, okay, दोनों ही हाथ का लॉस होना, loss of a hand and a foot, एक हाथ एक पाँव जाना। ओके, उसके बाद डबल एम्प्यूटेशन थ्रू लेग और थाई। ओके, फोर नंबर पे है लॉस ऑफ साइट, फाइव नंबर पे है very severe facial disfigurement and six number पे है एब्सोल्यूट डिफनेस, मतलब पूरी तरीके से सुनना बंद हो जाना। ओके, सो इस टाइप के कुछ चीज़ें हैं जो आप एक बार रीड कर ले अच्छे से, जो आपके दिमाग में बैठ जाएगी। ओके, सो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए तो आपसे मिस ना हो। सो दोस्तों, ये था आज का टॉपिक जिसमें हमने disablement, partial disablement, Temporary partial disablement, permanent partial disablement, total disablement, सब कुछ अच्छे से देखा विद सेक्शन। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करें। अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं या whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि इसके सारे पार्ट्स अभी आने हैं। इसके बाद इससे रिलेटेड हम लोग MCQ भी सॉल्व करेंगे। सो थैंक यू फ्रेंड्स आज के लिए।